नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है NCERT के लाइव फ़ोन इन कार्यक्रम में। हिंदी के इस कार्यक्रम में हम बातचीत करने वाले हैं वन के मार्ग में। ये एक सवैया है जिसे कवि तुलसीदास जी ने लिखा है और इसमें हम बातचीत करेंगे, बहुत सारा कुछ है इसमें जानने के लिए, लेकिन क्या है वो, आपके पास अगर कोई प्रश्न है, आपने ये सवैया पढ़ा है और आपके पास कोई सवाल है जो आप पूछना चाहते हैं और हमसे साझा करना चाहते हैं, या फिर आपने नहीं पढ़ा है और आप इसके बारे में जानकारी चाहते हैं, बहुत कुछ हो सकता है जो आप पूछना चाहें, जो आपके मन में आए, आप जल्दी से हमें ईमेल कीजिए C I E T dot Kishore Manch at the rate Gmail dot com पर। और आप चाहें तो आप अपने सवाल हमारे YouTube चैनल के ज़रिए भी हम तक पहुंचा सकते हैं। NCERT OFFICIAL है हमारा चैनल, उसके लाइव चैट बॉक्स में अपने सवाल लिखिए और जल्दी से हम तक पहुंचा दीजिए। आप हमें इस वक्त लाइव देख रहे हैं PM e Vidya channel number छः पर। कक्षा छः के सभी छात्र इस वक्त हमें देख सकते हैं और वन के मार्ग में इस सवैये को समझ सकते हैं। आइए मिलते हैं हमारे मेहमान से। हमारे साथ हैं डॉक्टर आलोक तिवारी। स्वागत है आपका सर।
नमस्कार।
सर हैं school of excellence Rohini sector सत्रह नई दिल्ली से। चलिए पूछते हैं हमारे मेहमान से कि ये जो सवैया है, आ, सर ये जो सवैया है और ये हाँ, इससे हमारे बच्चों को क्या सीखने की ज़रूरत है, आप कैसे समझाएंगे हमारे छात्रों को?
जी जी। बच्चों ये जो पाठ है, जो सवैया है, वो कवितावली से लिया गया है। कवितावली गोस्वामी तुलसीदास की एक प्रसिद्ध रचना है जिसमें उन्होंने राम के चरित्र का मुक्तक में वर्णन किया है।
जी।
हम इसके माध्यम से न केवल राम के चरित्र को समझ सकते हैं, बल्कि साथ ही साथ में अनेक मानवीय मनोभावों से भी हम परिचित हो सकते हैं।
जी, तो शुरू करें, क्या आप पढ़ाएंगे हमारे बच्चों को?
जी जी। तो आ, बच्चों ये कक्षा छः का पाठ है वन के मार्ग में। कक्षा छः में यह पाठ रखा गया है और इस पाठ के अंतर्गत हम जानेंगे सवैया के बारे में। इससे पहले कि हम सवैये की तरफ बढ़ें, आइए जान लेते हैं इस सवैये के रचनाकार यानी गोस्वामी तुलसीदास जी के विषय में। बच्चों आप सभी इनसे परिचित होंगे। तुलसीदास जी भक्ति काल के महान राम भक्त कवि हैं। आ, इनका जीवन बहुत निर्धनता और उपेक्षा में बीता। मध्यकालीन साहित्यिक भाषाएँ जो अवधि और ब्रज थी, इन्होंने उन दोनों में ही पूर्ण अधिकार प्राप्त किया अपने अध्ययन से और बाद में ये बहुत प्रसिद्धि को प्राप्त हुए। इन्होंने इन दोनों ही भाषाओं में अपनी कविताओं की रचनाएँ की। उनकी प्रमुख रचनाओं से भी आप ज़रूर परिचित होंगे। राम भक्त कवि थे, सो रामचरितमानस इनकी प्रसिद्ध और महान रचना है। रामचरितमानस एक तरह से हिंदी साहित्य की भी महानतम रचनाओं में से है। रामचरितमानस में तुलसीदास ने राम के चरित्र को महाकाव्य के रूप में वर्णित किया है, यानी राम के जन्म से लेकर रावण के वध के बाद अयोध्या लौटने तक सात कांडों में यह निबद्ध है रचना।
जी। जी।
इसी तरह से कवितावली भी सात कांडों में निबद्ध है, लेकिन यह मुक्तक रचना है और ब्रज भाषा में रची गई है।
जी।
रामचरितमानस अवधि में है और यह ब्रज में है। मुक्तक और प्रबंध में थोड़ा सा अंतर मैं अपने विद्यार्थियों को बता देना चाहूँगा। बच्चों, मुक्तक काव्य जो होता है वह स्वतंत्र छंदों में किसी चरित्र के विषय में या किसी घटना के विषय में या किसी भाव विशेष के विषय में वर्णन होता है, जबकि प्रबंध काव्य में किसी महान नायक या नायिका के पूरे जीवन चरित्र का वर्णन किया जाता है।
जी।
कवितावली, जैसा मैंने आपको बताया कि है तो मुक्तक काव्य, लेकिन कवितावली में राम के बचपन से लेकर उनके अयोध्या लौटने तक, रावण का वध करके अयोध्या लौटने तक का वर्णन मिलता है। और इस लिहाज से मुक्तक होते हुए भी इस कविता में हमें प्रबंध का आनंद मिलता है। इसी कविता के अयोध्या कांड से यह पाठ बनाया गया है वन के मार्ग में, और इसके दो सवैये छठी कक्षा के पाठ्यक्रम में संकलित है, जिसका हम आज अध्ययन करेंगे।
जी। तो शुरू करें सर?
जी जी बिल्कुल। तो आइए बच्चों, पहले इस सवैये का हम पाठ कर लेते हैं। सवैया इस तरह से है कि पुरते निकसी रघुबीर बधु, धरि धीर दये मग में डग द्वय, झलकी भरी भाल कनी जल की, पुटि सूख गए मधुरा धर वै, फिर बूझती हैं चलनो अब केतिक, पर्ण कुटी करिहों कित है, तियकी लखि आतुरता पियकी, अखिया अति चारु चली जल च्वय। तो बच्चों, यह था पहला सवैया। आइए इस पहले सवैये के अब अर्थ को समझते हैं। यह सवैया जैसा कि मैंने आपको बताया कि कवितावली के अयोध्या कांड से लिया गया है और इस सवैया में जो वर्णन है वह वर्णन है अयोध्या से वन की तरफ जाते हुए राम, सीता और लक्ष्मण का है। इस दौरान किन किन भावनाओं से वे गुजर रहे थे, इस दौरान राम सीता के दाम्पत्य के बहुत सारे चित्र हमारे सामने उपस्थित होते हैं। साथ ही साथ इस अयोध्या कांड में ही वन मार्ग में मिलने वाले लोगों के अनेक प्रकार के प्रश्न भी आते हैं जिनके वे उत्तर देते हैं। हमारे सिलेबस में जो सवैये हैं उनमें राम और सीता के बीच जो प्रेम है उस प्रेम का उदाहरण है। तो सवैया शुरू होता है कि पुरते निकली रघुबीर वधु, धरि धीर दये मग में डग द्वय। पुर यानी नगर, ते यानी से, निकसी यानी निकली, रघुवीर वधु यानी रघुवीर की पत्नी। रघुवीर कौन? रघुवीर रघुवंश के वीर यानी श्री रामचंद्र जी। धरि धीर दये मग में डग द्वय, और जब वे निकली नगर से तो उन्होंने धैर्यपूर्वक मार्ग में दो कदम अभी चले ही थे। दो कदम, दो कदम चलना बच्चों यहाँ पर मुहावरा है जिसका अर्थ होता है थोड़ी दूर अभी चली थी, अभी नगर से निकली ही थी और थोड़ी ही दूर चली थी। लेकिन हम जानते हैं कि सीता राजकुमारी थी, राजमहल में पली बढ़ी थी और राजमहल में पलने बढ़ने के कारण वे सुकुमार थी, सुकोमल थी। तो जब वे थोड़ी ही दूर चली थी तो इतने में ही वे थक गईं। तो आगे कहते हैं कि झलकी भरी भाल कनी जल की, पुट सूखी गए मधुराधर वे। झलकी भरी भाल कनी जल की, जब वे थोड़ी ही दूर चली थी कि उनके भाल पर, उनके माथे पर झलकी झलकने लगी। कौन? कनी जल की, जल के कण यानी पसीने की बूंदें उनके माथे पर झलकने लगी, यानी छलछला उठी, यानी वे थक गई। और साथ ही क्या हुआ? पुट सूख गए मधुराधर वे, उनके मधुर अधर, मधुर अधर यानी उनके वे अधर जो बहुत कोमल थे, अधर का अर्थ होता है होंठ, उनके दोनों संपुट, होंठ हमारे दो हिस्से होते हैं, वे सूख गए। अर्थात सीता जी बहुत थक गई और इस थकन को उन्होंने महसूस किया और इस चीज को जब राम ने देखा तो राम की क्या प्रतिक्रिया होती है, आइए आगे पढ़ते हैं। तो आगे है कि फिर बूझती हैं, सीता जी जब थक जाती हैं तो वे उनसे पूछती हैं, अनुमान लगाते हुए पूछती हैं श्री रामचंद्र जी से, चलनो अब केतिक, अभी कितना चलना है, केतिक यानी कितना चलना है, और पर्ण कुटी करिहो कि तो है, और कहां पर आप पत्तों की कुटिया बनाएंगे, पत्तों की झोपड़ी तैयार करेंगे, घास फूस पत्तों की झोपड़ी। ऐसी स्थिति में तिय की लखी आतुरता पिय की। अब देखिए यहां दाम्पत्य का कितना सुंदर उदाहरण है कि सीता के इतना पूछने पर श्री रामचंद्र जी उनकी आतुरता को समझ जाते हैं, उनकी अधीरता को समझ जाते हैं, इस बात को जान जाते हैं कि सीता जी बहुत थक गई हैं। तो तियकी लखी आतुरता पिय की, पिय की यानी श्री रामचंद्र जी की, अँखिया अतिचारु चली जल चय, उनकी आँखों में जो अतिचारु हैं, अतिचारु मतलब अत्यंत सुंदर हैं, जल चय, आँखें, आँखों से आँसू टपक पड़े, यानी वे भावुक हो गए, उनकी आँखें डबडबा गई, उनकी आँखें भर गई। तो देखिए इस पहले ही सवैये में तुलसीदास जी ने कितनी खूबसूरती से, कितनी सुंदरता से राम और सीता के मध्य जो प्रेम है उसके बारे में वर्णन किया है। और वह प्रेम इस प्रकार का प्रेम है कि बिना कहे ही सीता ने राम से यह नहीं कहा कि वे थक गई हैं, लेकिन राम ने उसे न केवल समझा बल्कि महसूस किया अपने हृदय में, और उनकी आँखें डबडबा गईं।
जी।
तो बच्चों ये जो पहला सवैया था, आपने देखा कि कितना सुंदर सवैया था, और इस सवैये को पढ़ते हुए हमारे मन में मधुरता का भाव जगता है। इसलिए कविता में तीन काव्य गुण होते हैं, एक प्रसाद काव्य गुण, एक माधुर्य काव्य गुण और तीसरा है ओज काव्य गुण। तो जिन पंक्तियों को पढ़ने पर हमारे मन में प्रेम, सौहार्द या इस तरह का भाव जगता है, वहां माधुर्य काव्य गुण माना जाता है। तो इन पंक्तियों में माधुर्य काव्य गुण है। ये पंक्तियाँ दाम्पत्य प्रेम के विषय में हैं। साथ ही साथ इन पंक्तियों में कवि ने उस पूरे भाव को, उस पूरी भावभूमि को प्रस्तुत किया है जिसे पढ़कर सहज ही हम मानवीय प्रेम के प्रति जागरूक होते हैं। आइए अब दूसरे सवैये की तरफ चलते हैं।
जी बिल्कुल।
तो बच्चों दूसरा सवैया देखिए। दूसरा सवैया है, जल को गए लखनु है लरिका, परिहो पिय छाह घरीक वह ठाढ़े, पोछ पसेव बयार करो, अरु पांव पखारी हो भूभरि डाढ़े, तुलसी रघुबीर प्रियाश्रम जान के, बैठ विलंब लोकंटक काढ़े, जानकी नाह को नेह लख्यो, पुलको तनि बारी विलोचन बाढ़े। तो यह सवैया आपने पढ़ा। जो संदर्भ हमने पिछले सवैये में लिया था, यानी अयोध्या कांड का सवैया है यह, और अयोध्या कांड के इस सवैये में राम, सीता और लक्ष्मण वन की तरफ जा रहे हैं। सीता जी थोड़ा थकन महसूस कर रही हैं और उनकी थकन को देखकर राम भावुक हो रहे हैं। इसी क्रम का यह दूसरा सवैया है। इस सवैये में भी गोस्वामी तुलसीदास जी बड़े मार्मिक अंदाज में, बड़े मार्मिक तरीके से यह बता रहे हैं कि सीता को थका हुआ जानकर राम पर क्या प्रतिक्रिया होती है। तो आइए अब इस सवैये को एक एक करके इसका अर्थ समझते हैं। तो कहते हैं कि तुलसी रघुवीर प्रिया सम जानि को बैठ विलंब लो कंटक काढ़े।
जल को गए लखनु है लरिका, कहते हैं जल को गए लखनु है लरिका। सीता जी रामचंद्र जी से कहती हैं कि जो लक्ष्मण हैं वो लरिका हैं, लरिका मतलब बालक हैं और वो जल लेने के लिए गए हैं, इसलिए परिखो प्रिय, परिखो अर्थात प्रतीक्षा करते हैं, हे मेरे प्रिय, इसलिए हमें उनकी प्रतीक्षा करनी चाहिए क्योंकि लक्ष्मण जो जल लेने के लिए गए हैं वे अभी बालक हैं और छाह घड़ी को है ठाढ़े, इसलिए घड़ी भर हमें वृक्ष की छाया में खड़े हो जाना चाहिए, यानी कुछ देर तक उनकी प्रतीक्षा कर लेनी चाहिए। आगे कहती हैं कि पोछ पसेव बयार करूं, और इस दौरान मैं क्या करती हूं, पोंछ पसेव, आपका पसीना पोंछ देती हूं और आपको बयार कर देती हूं, आपको हवा कर देती हूं, अपने आंचल से आपको हवा कर देती हूं, कर देती हूं। अरु पाए पखारियों भूभरी ढाढ़े, और आपके पांव धो देती हूं जो कि धूल मिट्टी में, भूभरी माने बालू या रेत, ढाढ़े मतलब गर्म, तपे हुए रेत में जो आपके पैर सन गए हैं उसको शीतल जल से धो देती हूं। तो इन पंक्तियों में देखिए कि सीता जी श्री रामचंद्र जी के थकन को महसूस करती हैं और वे इस दौरान जबकि लक्ष्मण गए हुए हैं जल लेने के लिए, तो राम से निवेदन करती हैं कि आइए हम विश्राम कर लेते हैं, रुक जाते हैं, इंतजार कर लेते हैं लक्ष्मण के आने की, और इस दौरान मैं आपका पसीना पोंछ दूंगी, आपको आंचल से हवा कर दूंगी, आपके पांवों को शीतल जल से धो दूंगी जो तपती हुई धूल से भर गए हैं। आगे सीता जी जब ये बात कहती हैं तो श्री रामचंद्र जी की प्रतिक्रिया क्या होती है? तुलसी रघुवीर प्रियाश्रम जानी के। राम सीता के इन वचनों को जब सुनते हैं तो वे भी अपनी पत्नी, अपनी प्रिया के श्रम को जान जाते हैं। प्रिया के श्रम को जान जाते हैं, यानी अपनी पत्नी के द्वारा किए गए परिश्रम, यानी परिश्रम के कारण जो थकान आ गई है उनकी पत्नी को, उसे वे जान जाते हैं। और बैठ विलंब लो कंटक काढ़े, देर तक बैठकर उनके पैरों से कांटे निकालते हैं। आशय यह है कि राम इस चीज को महसूस करते हैं कि सीता बहुत थक गई हैं, और जब इस चीज को महसूस करते हैं तो एक आदर्श पति के रूप में राम उनके पैरों के कांटों को चुन चुन कर निकालते हैं जो वन के मार्ग में उन्हें चुभ गए हैं। सीता जी राजकुमारी थी, बहुत सुकोमल थी, और देर तक निकालते हैं। अब यहां पर देखिए, ये देर तक जो शब्द है विलंब लौ, इससे इस बात का आभास होता है कि राम सीता को पर्याप्त विश्राम देना चाहते हैं।
देर तक इसीलिए निकालते हैं ताकि ठीक से सीता जी आराम कर लें। और जानकी नाह को नेह लख्यो। अब जब सीता रामचंद्र जी के इस प्रेम को देखती हैं, जानकी नाह को नेह लख्यो, पुलको तनि बारी विलोचन बाढ़े। जानकी नाह, नाह माने होता है नाथ या स्वामी या पति। जानकी सीता जी का को कहा जाता था क्योंकि वो जनक की पुत्री थी। जानकी नाह को नेह लख्यो, जब उन्होंने इस स्नेह को लखा, किसके स्नेह को? नाह के, नाथ स्वामी या अपने पति के प्रेम को देखा कि किस प्रकार से वे उन्हें आराम देने के लिए देर तक कांटा निकाल रहे हैं। पुलको तनु, उनका शरीर पुलकित हो गया, रोमांचित हो गया, उमंग से भर गया। पुलको तनु बारी विलोचन बाढ़े, और उनके नेत्रों में बारी, बारी यानी पानी, जल, अश्रु, अश्रु बढ़ आया, यानी उनकी आंखें भर आई, छलछला आई अपने पति के इस स्नेह को देखकर। तो यह था दूसरा सवैया। इस प्रकार से इन दोनों ही सवैयों में बच्चों दाम्पत्य प्रेम का अद्भुत उदाहरण मिलता है। दाम्पत्य प्रेम जहां पर पति पत्नी एक दूसरे का ख्याल रखते हैं, एक दूसरे के सुख के लिए अपने सुख का त्याग करते हैं। राम सीता के प्रति इस भाव से भरे हुए हैं और सीता राम के प्रति। सीता राम से कहती हैं कि आप आराम कर लीजिए, मैं आपको हवा कर देती हूँ और आपके पैरों को शीतल जल से धो देती हूँ। और राम देर तक सीता के पैरों से कांटे निकालते हैं। तो इस प्रकार से ये दोनों ही सवैये हमारे सामने न केवल दाम्पत्य बल्कि अपने किसी भी साथी, कोई भी मित्र हमारा है जो हमारे साथ है, उसके प्रति जो हमारा स्नेह है वह इस भाव से भरा होना चाहिए कि हम उसे कष्टों से मुक्ति दें, उसे आराम पहुंचाएं। तो ये आज के पाठ के सवैये थे। काव्य सौंदर्य की दृष्टि से यदि आप चाहें तो आप लोग इन पंक्तियों की सुंदरता देख सकते हैं। इसमें जैसा मैंने पहले बताया, काव्य गुण की दृष्टि से माधुर्य गुण है, साथ ही साथ प्रसाद गुण भी है। प्रसाद गुण वहां होता है जहां पर कविता में आ, एक बार में जैसे ही आप उसे पढ़ते हैं उसका भाव आपको समझ में आ जाता है।
जी। जी।
तो ऐसी कविता जो अपने वाच्यार्थ में ही अपना अर्थ समझा दे उसमें प्रसाद गुण होता है। ओज गुण वहां होता है जहां वीरतापूर्ण वर्णन होता है, जहां उत्साह का वर्णन होता है।
जी।
तो यहां हम देख रहे हैं कि माधुर्य और प्रसाद काव्य गुण है, साथ ही साथ प्रेम का वर्णन है तो श्रृंगार रस है। मुहावरों का प्रयोग किया है तुलसीदास जी ने। तुलसीदास जी की जो ब्रज भाषा है, यहाँ ब्रज भाषा का प्रयोग है। मैंने बताया था कि कवितावली ब्रज में लिखी गई है, तो उसका यहाँ सुंदर उदाहरण है।
इस प्रकार से इस पाठ को हमारे बच्चे पढ़ सकते हैं और इससे बहुत कुछ अपने जीवन के लिए सीख सकते हैं और इन भावनाओं में अवगाहन कर सकते हैं। अद्भुत काव्य का उदाहरण तो यह है ही।
बिल्कुल। तो सर अ, आपने जैसे बताया कि काव्य गुण है हर पैसेज में अलग-अलग है, तो अ, उम, ऐसे ही हर पैसेज में अलग हैं या थ्रू आउट सब में सेम है?
जी जी जी। देखिए, प्रबंध और मुक्तक का यह भी एक विशेषता है, आपने सही प्रश्न किया। प्रबंध काव्य में अंगी रस एक होता है, यानी पूरी जो कविता चलती है उसमें मुख्य रूप से एक किसी भाव को बताना होता है, लेकिन उसके साथ में अनेक अन्य रस भी होते हैं।
हुँ। जी।
लेकिन मुक्तक काव्य में जो होता है उसका हर छंद अपने आप में स्वतंत्र होता है।
अच्छा।
यहाँ जो दोनों सवैये हमने लिए हैं, ये दोनों ही सवैये माधुर्य काव्य गुण से युक्त हैं।
हुँ। जी।
इन दोनों में माधुर्य काव्य गुण है।
हुँ।
यहाँ पर ओज की बात नहीं की गई, बच्चे सहज ही ये समझ भी गए होंगे कि वीरता या उत्साह की बात नहीं है, तो ओज काव्य गुण नहीं है।
हुँ। जी।
प्रसाद काव्य गुण इसलिए है क्योंकि कविता को पढ़ते ही उस भाव को हम समझ पा रहे हैं, कोई जटिल भाव नहीं है वह।
हुँ, बिल्कुल।
जी
अच्छा सर, जैसे आपने बताया कि अ, तुलसीदास जी ने ये कुछ कांड अ, है, सात कांड हैं उनमें लिखे, तो ये जो आपने सवैया हमें पढ़ा ये किस कांड में थे?
जी, ये अयोध्या कांड में है। जी जी जी।
अयोध्या कांड में। अयोध्या कौन सा वाला कांड है, पहला, दूसरा?
<laughs> देखिए, जी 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 जी, मैं बता देता हूँ।
एक बार अ, कांड हमें थोड़ा सा हमारे बच्चों को बता दीजिए।
जैसे हम लोग जब कोई गद्य लिखते हैं तो जैसे अनुच्छेद होता है आ, या नाटक में जो अंक होते हैं कि नाटक का एक हिस्सा ये है, दूसरा हिस्सा ये है, तीसरा हिस्सा ये है, उसी प्रकार से प्रबंध में और मुक्तक में भी कहीं-कहीं पर कांड होते हैं या सर्ग होते हैं, उन्हें अनेक नामों से पुकारा जाता है।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
इसका मतलब है कि एक विशेष भावबोध, भावबोध या एक विशेष कथा भूमि से एक कहानी के एक हिस्सा उस कांड में है।
हम्म।
तो अयोध्या कांड जो है वह राम के वन जाने से संबंधित है।
हम्म।
राम को जब कैकेयी ने दो वरदान मांगे दशरथ से, उससे पहले बालकांड था, तो जब उन्होंने दो वरदान मांगे तो उन दोनों वरदानों के बाद राम को जाना पड़ा वन में।
जी। हम्म। वन वन में।
तो यह अयोध्या कांड का हिस्सा है। जी।
जी। अच्छा सर, अगर हम भाषा की बात करें तो भाषा आपने बताया कि अ, ब्रज भाषा और अवधी भाषा दोनों की ही रचनाएँ हैं।
हम्म।
अ, तो हमारे विद्यार्थी को अगर आप अ, बताना चाहें तो जो अवधी और ब्र, अ, ब्रज भाषा है, किन क्षेत्रों की भाषाएँ हैं पहले तो, और ये जो भाषाएँ हैं इनमें तुलसीदास जी ने कौन-कौन सी प्रमुख रचनाएँ अपनी की हैं?
जी। जी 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 जी। बहुत अच्छा प्रश्न है ये। दरअसल भक्ति काल में या पूरे मध्यकाल में अगर आप देखिए, मध्यकाल यानी जब हम मध्यकाल कहते हैं तो लगभग 1400 ईस्वी से लेकर ये समय जाता है 1700 ईस्वी तक।
जी।
और इस दौरान जितनी रचनाएँ हुई, जितनी कविताएँ हुई, वो कविताएँ मूल रूप से दो साहित्यिक भाषाओं में हुई, एक अवधी, दूसरी ब्रज।
हम्म।
ये दोनों भाषाएँ हिंदी पेटी की प्रमुख साहित्यिक भाषाओं के रूप में उभरी।
जी।
अवधी भाषा अवध क्षेत्र की भाषा थी। अवध यानी आज का अगर हम अयोध्या देखें, अयोध्या, बस्ती, गोंडा, बहराइच, ये इसके चारों तरफ लखनऊ तक, और यानी पूर्वी उत्तर प्रदेश का एक बड़ा क्षेत्र जो है वो अवधी भाषा का क्षेत्र माना जाता है।
जी।
और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में मथुरा और उसके आसपास का जो क्षेत्र है वह ब्रज भाषा क्षेत्र माना जाता है। तो यहाँ की मूल क्षेत्रीय भाषाएँ थी जो राजाश्रय से और लोकप्रिय साहित्य से, साहित्य की सर्जना से इतनी लोकप्रिय हुई कि वे साहित्य की भाषाएँ बन गई। तो ये जो अभी हमने पढ़ा वह ब्रज भाषा में था। हालाँकि तुलसीदास अवधी और ब्रज दोनों में कुशलतापूर्वक लिखते हैं। ऐसा मध्यकाल में बहुत कम कवि हुए हैं जो दोनों ही भाषाओं में उतनी कुशलता से लिखें। रामचरितमानस तो अवधी का सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ है और कवितावली, विनय पत्रिका, ये सब जो है ब्रज भाषा के श्रेष्ठ ग्रंथ हैं।
जी। अरे वाह! सर, आ, क्योंकि अब हमारे पास ज़्यादा समय नहीं है, तो जाने से पहले आप हमारे छात्रों को कुछ, कुछ बताना चाहेंगी जो आपने सवैया समझाया है, अगर उसमें, आ, उसके अलावा उन्हें कुछ और पढ़ना हो तो किस कांड में कौन सा सवैया पढ़ने की कोशिश करें?
जी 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 जी। आ, बच्चों, आ, आप सभी को मध्यकाल में विशेष रूप से भक्ति काल को पढ़ने की इसलिए भी आवश्यकता है क्योंकि भक्ति काल में जो अलग-अलग भक्त थे उन भक्तों ने केवल ईश्वर की उपासना नहीं की है, बल्कि भक्ति काल एक आंदोलन से जुड़ा हुआ था जिसे कई बार भक्ति आंदोलन भी कहते हैं। और उस आंदोलन की विशेषता यह थी कि वह ईश्वर के सामने समाज के हर वर्ग को समान मानता था।
जी।
तो भक्ति काल के अन्य कवियों को जब ये पढ़ेंगे, विद्यार्थी पढ़ेंगे, जैसे आपने पढ़ा भी होगा कबीर दास को, रहीम दास को, सूरदास को, तो आप केवल कविता का आनंद नहीं उठाते हैं, बल्कि साथ ही साथ आप उस कविता के माध्यम से जीवन के अनेक प्रसंगों को समझते हैं, जीवन में आने वाली जटिलताओं को समझते हैं, उससे हमें नैतिक शिक्षा मिलती है। जीवन में जैसे राम की पूरी कथा रामचरितमानस में है, तो राम का बाल रूप में कैसे हैं, कैसे बड़े होते जाते हैं, उनका अपने परिवार के साथ कैसा संबंध है, यहाँ तक कि उनका शत्रु के साथ कैसा संबंध है।
बिल्कुल। जी।
वे रावण के प्रति भी सम्मान रखते हैं और शत्रु के साथ जो उनका संबंध है उसमें भी घृणा नहीं है।
हम्म।
इसीलिए राम राज्य की परिकल्पना गांधी जी भी करते थे, जहाँ साधन और साध्य दोनों की सुचिता, दोनों की पवित्रता की बात थी।
हम्म। बिल्कुल।
तो भक्ति काल से हम ये सीख सकते हैं। दूसरी बात कि अगर तुलसीदास के आ, हम देखें रचनाएँ, उनमें से किन्हें हमें पढ़ लेना चाहिए। तो मैं अपनी तरफ से कहूँगा कि विद्यार्थियों को रामचरितमानस ज़रूर पढ़ना चाहिए। इस नज़रिए से भी रामचरितमानस महत्वपूर्ण रचना है कि कविता क्या होती है, उन्होंने कविता का भी बड़ा सुंदर वर्णन किया है। तो और दूसरी जो उनकी प्रमुख रचना है वो कवितावली है और साथ में विनय पत्रिका का भी अध्ययन किया जा सकता है।
चलिए, अब जब आपने बता दिया है तो मुझे उम्मीद है कि हमारे सभी छात्र ये ज़रूर पढ़ेंगे और अगली बार अपने प्रश्न भी तैयार रखेंगे और हमें ज़रूर भेजेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर।
धन्यवाद, शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का भी ये कार्यक्रम देखा। और एक बार जब पढ़ना शुरू करते हैं तो ये सवैये पढ़ने में हमें ज़्यादा दिलचस्पी आने लगती है और हमें मज़ा भी आने लगता है। तो आप ज़रूर पढ़िएगा, मैं भी पढ़ूँगी और हमारे साथ रहिए अभी भी, क्योंकि सोशल साइंस का एक चैप्टर लेकर हम वापस आने वाले हैं जिसमें हम बातचीत करेंगे मैप्स पर। और अपने सवाल हमेशा की तरह आप तैयार रखिएगा और जल्दी से हमें भेजिएगा भी ज़रूर। अपना ध्यान रखिए, नमस्कार।